हेलो भाई, मैं अरमान, आपका स्वागत है मेरे YouTube channel Patel auto vlogs में। भाई सामने जो आप bike देख रहे हो ये है Bajaj की Pulsar 150। जैसा कि भाई अभी 2023 आ चुका है और इस bike को हमने 2021 में परचेस किया था और इसको हम लगभग हमारे पास दो साल इस bike को हो चुके हैं और अभी तक का इसका हमारे साथ कैसा एक्सपीरियंस रहा है आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाला हूँ, तो बने रहो वीडियो के एंड तक। तो भाइयों सबसे पहले बात कर लेते हैं इस bike के प्राइस से। तो इस bike का प्राइस है ऑन रोड प्राइस ये इसका एक लाख सोलह हज़ार है और हमको ये bike 2021 में हमने जब ली थी तो हमको एक लाख दस हज़ार के समथिंग ऑन रोड पड़ी थी पड़ी थी, जो कि हमने कैश में इसको बाई किया था। इस bike में आपको तीन वेरिएंट देखने को मिलते हैं, स्टैंडर्ड, क्लासिक और नियॉन। और ये जो आप सामने देख रहे हो ये इसका नियॉन वेरिएंट है और इसके ऑन इसकी ऑन रोड प्राइस है एक लाख सोलह हज़ार रुपये। Single disc brake B S six में और जो ट्विंस ट्विंस डिस्क ब्रेक है बी एस सिक्स में उसके प्राइस एक लाख उन्नीस हज़ार रुपये है। और अगर आप ई एम आई पे लेते हो bike को तो ये आपको एक लाख चालीस या इकतालीस हज़ार तक ऑन रोड पड़ जाती है। तो काफ़ी बढ़िया प्राइस पॉइंट के साथ ये bike आपको देखने को मिल जाती है। भाई सबसे पहले बात करें इस bike के इंजन की, तो इसमें आपको 150 सीसी का एयर कूल्ड इंजन देखने को मिलता है। Four stroke twins spark B S six D D T S I engine देखने को मिलता है। और मैक्स पावर की बात करें तो 14 पी एस की पावर निकालता है आठ सौ आठ हज़ार पाँच सौ आर पी एम पर। टॉर्क की बात करें तो तेरह point twenty five N M का टॉर्क इसमें आपको देखने को मिलता है, five speed manual gear box के साथ। इस bike के कर्ब वेट की बात करें तो इसमें आपको 148 केजी का कर्ब वेट देखने को मिलता है। तो बात करें इस bike के फ्रंट से, तो फ्रंट में हमको ऐसा कुछ इसमें ग्ला ट्रांसपेरेंट ग्लास देखने को मिलता है। उसके नीचे Bajaj का थ्री डी में लोगो देखने को मिलता है, रेड कलर में स्टिकर देखने को मिलता है, दो पायलट लैम्प देखने को मिलते हैं। मेन लाइट जो है इसका हाई लो का वो आपको हेलोजन बेस्ड मिलता है। और पुराने से इसमें आपको ये जो शुरू से Pulsar में चलते आ रहे हैं वो ऐसे कुछ इसमें आपको हेलोजन बेस्ड इंडिकेटर देखने को मिलते हैं येलो कलर के। और नीचे आपको नंबर प्लेट की पोजीशन देखने को मिल जाती है। उसके नीचे ऐसा कुछ इसमें आपको मडगार्ड देखने को मिलता है, टेलीस्कोप इसमें आपको सस्पेंशन देखने को मिलते हैं। और सस्पेंशन में आपको दोनों के दोनों साइड आपको रिफ्लेक्टर देखने को मिलते हैं। फ्रंट डिस्क ब्रेक है और उसके साथ ए बी एस भी आपको इसमें आप देखने को मिलता है। रियर में ड्रम ब्रेक है, लेकिन उसके साथ आपको प्लेट मिल जाती है, मतलब अच्छी खासी ब्रेकिंग रियर से भी इसकी हो जाती है। ब्लैक कलर के अलॉय व्हील देखने को मिलते हैं जो कि काफ़ी प्यारे लगते हैं। रेड कलर का स्टिकर मिल जाता है व्हील पे। और टायर साइज़ की बात करें तो अस्सी सौ सत्रह का इसमें आपको टायर साइज़ देखने को मिल जाता है। एम आर एफ के टायर इसमें आपको देखने को मिल जाते हैं जो कि काफ़ी बढ़िया चीज़ है।
अब बात कर लेते हैं इस bike के साइड प्रोफाइल से। तो साइड प्रोफाइल में कुछ ऐसी कहानी है bike की। तो सबसे पहले यहाँ पर थ्री में Pulsar की बेजिंग देखने को मिल जाती है और ब्लैक कलर और रेड में इसका कॉम्बिनेशन कॉम्बिनेशन देखने को मिल जाता है। और यहाँ पर आपको रेड कलर में स्टिकर मिल जाता है, नीचे आपको इंजन गार्ड देखने को मिल जाता है, नीचे आपको रेड कलर का स्टिकर और थोड़ी सी डिज़ाइन के लिए ये कुछ दिया गया है और इससे काफ़ी बढ़िया लुक निकल कर आता है bike का। और यहाँ पर आपको इंजन की पोजीशन देखने को मिल जाती है और काफ़ी प्यारा लगता है इंजन देखने में। यहाँ पर गियर की पोजीशन देखने को मिल जाती है और एडजस्टेबल फुट हेडरेस्ट मिल जाते हैं जो कि काफ़ी बढ़िया चीज़ है। Five speed manual gear box देखने को मिल जाता है। रियल फुट हेडरेस्ट ऐसा कुछ आपको देखने को, ऐसी कुछ इसमें आपको साइड जाली देखने को मिलती है और काफ़ी हैवी सस्पेंशन, डुअल सस्पेंशन आपको रियर में मिल जाते हैं जो कि आप एडजस्टेबल भी है, आपके वेट के अकॉर्डिंग आप इसे एडजस्ट भी कर सकते हो। और चेन कवर आपको पूरा आ, लोहे का मिलता है और पूरा कवर्ड मिलता है। ऐसा कुछ इसमें आपको मेन स्टैंड देखने को मिलता है और जो साइड स्टैंड है उसमें आपको सेंसर लगा हुआ मिलता है, जैसा कि BS6 है तो। और डुअल हॉर्न इस bike में आपको देखने को मिल जाते हैं। अब बात कर लेते हैं इस bike के रियर से। तो यहाँ पर आपको ये टायर में गार्ड भी देखने को मिल जाता है और रियर में आपको ऐसे सॉफ्ट से ये इंडिकेटर देखने को मिल जाते हैं जो कि हेलोजन ही बेस्ड है और जो शुरू से चलते आ रहे भाई ऐसे ही मतलब रो सी फीलिंग आती है इस bike में। और जिस प्राइस पॉइंट पर मिलती है उसमें काफ़ी कुछ चीज़ें आपको ऑफ़र कर देती है। और सबसे पहले बात करें यहाँ पर तो आपको एलईडी लाइट्स देखने को मिल जाती है, ब्रेक लाइट जो है, और यहाँ पर रिफ्लेक्टर और नीचे आपको प्लेट नंबर की लाइट देखने को मिल जाती है। यहाँ पर प्लेट नंबर की पोजीशन, ऐसा कुछ रियर से लुक निकल कर आता है bike का। और पिछला टायर भी आपको एमआरएफ का देखने को मिल जाता है, जिसकी प्रोफाइल की अगर मैं बात करूँ तो सौ नब्बे सत्रह का इसमें आपको रियर टायर देखने को मिल जाता है। अब बात कर लेते हैं इस bike के इंटीरियर की, मतलब डैशबोर्ड की बात कर लेते हैं। तो ऐसी कुछ इसमें आपको सीट देखने को मिलती है। Pulsar में एक शिकायत रही कि इसकी जो सीट है उस पर जो ड्राइवर है वो अपना कंफर्टेबल bike को राइड कर सकता है, लेकिन जो अपना जो पीछे पैसेंजर बैठता है उसको थोड़ी सी प्रॉब्लम होती है लंबी राइड पर। और तीन बंदे तो इस bike में आप बिठा ही नहीं सकते। और इस bike में आपको दो ऑप्शन मिलते हैं, एक स्प्लिट सीट का और एक सिंगल सीट का। ये जो है ये सिंगल सीट है और स्प्लिट सीट यहाँ से अलग हो जाती है, मतलब दो सीट में वो आती है। और इस bike में मतलब दो बंदे अगर थोड़ी बहुत दूर जाना है तो कंफर्टेबल बैठ सकते हैं। तो बात करें तो इसमें ऐसा कुछ फ्यूल टैंक देखने को मिलता है और सिल्वर फिनिश में आपको ये फ्यूल टैंक का कैप देखने को मिल जाता है। और फ्यूल टैंक की कैपेसिटी की बात करें तो पंद्रह लीटर का फ्यूल टैंक कैपेसिटी इसमें आपको देखने को मिलता है। और यहाँ पर डिज़ाइन थोड़ी सी आपको देखने को मिल जाती है जिससे थोड़ा सा अच्छा सा लुक आता है। और ऐसा कुछ इसका डैशबोर्ड है। और यहाँ पर आपको जो ग्लास है ऐसे कुछ देखने को मिलते हैं।
इसके मिरर जैसे आपको पुरानी Pulsar जो चलती आ रही है ऐसे ही मिलते हैं, कुछ अपग्रेड नहीं किया इनमें। और यहाँ पर बात करें तो इधर आपको क्लच मिल जाता है और यहाँ पर आपको पासिंग स्विच देखने को मिलता है। यहाँ पर हाई लो का स्विच, यहाँ पर इंडिकेटर का और नीचे हॉर्न का मिल जाता है। और इस साइड की बात करें यहाँ पर इंजन स्टार्ट स्टॉप का स्विच देखने को मिल जाता है, यहाँ पर हॉर्न का, और यहाँ पर थोड़ी सी प्लेसमेंट दी गई है, यहाँ पर कुछ अब अलग से लगवाना चाहे तो। और ऐसा कुछ इसकी की मिलती है आपको। की से भी भाई एक थोड़ी सी प्रॉब्लम है कि अगर आप एक लाख दस हज़ार बीस हज़ार मान लो डेढ़ लाख के समथिंग bike चली जाती है तो उसमें भी आपको ऐसी पतली सी की देखने को मिलती है। इसमें कुछ अपग्रेड करना चाहिए कंपनी को, मतलब जो शुरू से ऐसी की चलती आ रही है। हमने Pulsar के अदर bike में देखा होगा थोड़ी सी आपको बढ़िया सी की मिलती है। लेकिन करते हैं इसके इग्निशन को ऑन। ऐसा कुछ इसमें आपको मीटर कंसोल देखने को मिलता है, डिजिटल प्लस एनालॉग का कॉम्बिनेशन देखने को मिलता है। और तो सबसे पहले बात करें तो यहाँ पर आपको इंडिकेटर का लाइट देखने को मिल जाता है, यहाँ पर न्यूट्रल का, यहाँ पर हाई लाइट का और यहाँ पर एबीएस का। एबीएस इस bike में आपको मिलता है तो इसका एबीएस का लाइट मिल जाता है। यहाँ पर आपको साइड स्टैंड की इंडिकेशन देखने को मिल जाती है यहाँ पर। और बात करें नीचे तो यहाँ पर आपको फ्यूल की इंडिकेशन देखने को मिल जाती है, यहाँ पर स्पीड का और यहाँ पर ओडो, यहाँ पर कितने किलोमीटर bike चल चुकी है, यहाँ पर ट्रिप आप सेट कर सकते हो, ये रीसेट करने का, ट्रिप रीसेट करने का यहाँ पर स्विच देखने को मिल जाता है बटन। यहाँ पर देख सकते हो आप अभी तक ये bike टोटल तेईस हज़ार दो सौ अट्ठावन किलोमीटर चल चुकी है। यहाँ पर आपको थोड़ा सा स्पेस देखने को मिल जाता है, अपना कपड़ा वपड़ा यहाँ पर आप कुछ भी रख सकते हो। अब बात करते हैं क्या इस bike को आपको 2023 में परचेस करना चाहिए। अगर आपका बजट एक लाख दस हज़ार से लेकर एक लाख चालीस हज़ार के बीच का है तो आप इस bike पर इन्वेस्ट कर सकते हैं। इस bike को आप 2023 में परचेस कर सकते हैं। और कंपनी ने हाल ही में अभी 2022 में इसका न्यू एडिशन निकाला है और एक और इसका नया वर्जन निकाला है Pulsar 150 P150 कर नाम करके निकाला है, जो कि काफ़ी बढ़िया है। और मेरे तो भाई अब बात करते हैं क्या इस bike को आपको 2023 में परचेस करना चाहिए। तो भाई अगर आपका बजट एक लाख दस हज़ार से लेकर एक लाख चालीस हज़ार के बीच का है तो आप इस bike पर इन्वेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि ये इस bike को हमें इस यूज़ करते हुए दो से ढाई साल के लगभग हो चुका है और काफ़ी बढ़िया परफॉर्मेंस इस bike के साथ रहा है। कंफर्टेबल भी काफ़ी है bike और माइलेज के मामले में भी काफ़ी है। पैंतालीस से पचास का माइलेज इसने आराम से निकाल कर दिया है और काफ़ी बढ़िया एक्सपीरियंस रहा है इस bike का हमारे साथ। तो भाइयों मैं इसका आपको हॉर्न का साउंड सुनाता हूँ। तो भाई ऐसा कुछ इसका हॉर्न का साउंड है, डुअल हॉर्न इसमें आपको देखने को मिलते हैं। और इसका एक बार मैं सेल्फ साउंड सुना देता हूँ। तो एग्जॉस्ट साउंड इसका ऐसा कुछ आता है। भाइयों आज की इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो और अगर आप भी Pulsar Lover हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल पे नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना। Thanks for watching this video.